Hello guys, welcome to startup. तो इस वीडियो में हम फिर से बात करने वाले हैं RRB ALP and technician के cbt 2 के बारे में। वीडियो का टॉपिक है cbt 2 में जो part b था उस पेपर में normalization होगा कि नहीं। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिसका part A बहुत अच्छा गया लेकिन part B उतना अच्छा नहीं हो पाया। लेकिन part B में तो आपको क्वालिफाई करना है, क्योंकि आरआरबी के नोटिस में ये क्लियरली बोला गया है कि आपको part B में क्वालिफाई करना ही है। अगर आप part B में क्वालिफाई ना कर पाए तो आपका part A का कोई वैल्यू नहीं। फॉर एग्जांपल, अगर एक स्टूडेंट part A में 100 में 100 मार्क्स ले आते हैं और part B में फेल हो जाते हैं तो उसके उस 100 मार्क्स का कोई वैल्यू नहीं, वो डिस्क्वालीफाइड हो जाएगा। तो सबसे पहले ये जानिए कि आरआरबी normalization कब करता है। आरआरबी normalization तब करता है जब कोई भी पेपर एक से ज़्यादा शिफ्ट में हुआ हो। तो आप लोगों का जो part B का पेपर है वो ज़्यादातर शिफ्ट में हुआ है, इसलिए आप ये पकड़ के रखिए कि part B में भी normalization होगा। तो इस वीडियो में हम इसके ऊपर ही बात करने वाले हैं। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो सबसे पहले बात करते हैं आरआरबी के एएलपी के सीबीटी 1 के बारे में, क्योंकि RRB ALP CBT 1 में टोटल मार्क्स था 75 और cbt 2 में जो part B है उनमें भी टोटल मार्क्स है 75। तो सबसे पहले देख लीजिए कि cbt 1 में normalization कैसे हुआ था। तो RRB ALP CBT 1 में जो हुआ था वो कुछ इसी तरीके से। सबसे पहले किसी भी स्टूडेंट्स के रॉ मार्क्स यानी कोर मार्क्स को दिया गया था। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं एक स्टूडेंट्स को कोर मार्क्स मिला है 38.33। नेक्स्ट उस रॉ मार्क्स को प्रोरेटेड मार्क्स आउट ऑफ 100 यानी 100 के बेस में किया गया था। लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हैं 38.33 को अगर 100 की बेस में कन्वर्ट किया जाए तो आपका आएगा 51.1, लेकिन यहाँ पे उस स्टूडेंट को मिला है 52.51, यानी एक नंबर ज़्यादा। तो नेक्स्ट जो प्रोरेटेड मार्क्स है 100 के बेस में, उस मार्क्स के ऊपर नॉर्मलाइज्ड मार्क्स दिया गया था। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रोरेटेड मार्क्स से नॉर्मलाइज्ड मार्क्स 6 नंबर ज़्यादा है, यानी उसका 6 नंबर ज़्यादा मिला है normalization में। तो RRB ALP के cbt 2 में जो part B है उस पेपर में भी normalization कुछ इस तरीके से होगा, क्योंकि वो भी 75 मार्क्स के ऊपर है।
तो नेक्स्ट बात करते हैं RRB ALP CBT-2 Part-B Normalization के बारे में। सबसे पहले देखिए cbt 2 का जो part b था उनमें टोटल मार्क्स था 75, जहाँ पे आपको लाना है 35%। तो 75 का अगर आप 35% निकाले तो आपका आएगा 26.25, यानी अगर आप कोर मार्क्स 26.25 ले आते हैं तो आपके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर आप 26.25 रॉ मार्क्स लाए तो आपका प्रोरेटेड मार्क्स आउट ऑफ 100 होगा मिनिमम 35, यानी आप क्वालिफाई हो जाएंगे। तो सवाल ये उठता है कि अगर आपके part b में 26.25 ना आए तो क्या होगा? सीधी सी बात है, normalization तो होगा ही, और अगर इसी हिसाब से कैलकुलेशन हुआ तो आपको सिर्फ इतना चाहिए कि नॉर्मलाइज्ड मार्क्स के जगह पे आपको 35 चाहिए, चाहे आप कोर मार्क्स 15 ले आए या 20, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Normalization होने के बाद अगर आपका 35 हो जाए तो आप क्वालिफाइड है, अगर 100 के बेस पे कैलकुलेशन किया जाए तो। अभी देखिए एक सच को समझ लीजिए कि आरआरबी में जितने भी वैकेंसी है वो सारे इसी एग्ज़ाम में फिलअप होंगे। अगर फॉर एग्जांपल एएलपी में साइको टेस्ट के लिए 2.2 लाख स्टूडेंट्स को क्वालिफाई होना ही है। अगर 2.2 लाख स्टूडेंट्स part b में 35% नहीं ला आ पाते तो क्या होगा? उनका मार्क्स normalization के ज़रिए बढ़ा दिए जाएंगे और जितना स्टूडेंट्स रिक्वायर्ड है उतने स्टूडेंट्स को तो क्वालिफाई करना ही होगा और रेलवे को करवाना ही है, क्योंकि आरआरबी को इस वैकेंसी को इस एग्ज़ाम के ज़रिए ही कंप्लीट करना है, इसलिए आपका मार्क्स normalization होकर बढ़ना ही होगा। अगर जितना स्टूडेंट्स रिक्वायरमेंट है उतना स्टूडेंट्स क्वालिफाई ना कर पाते तो। उम्मीद करता हूँ कि आपको पूरी जानकारी मैं दे पाया। So okay, thank you. Video पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। आपका कोई भी डाउट हो, कोई भी सवाल हो तो कमेंट करके बताइएगा और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल पे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.